हेलो एवरीवन, मैं मोहम्मद Umar स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। Exercise 4.2 of chapter 4 integers. Question number one, find the sum of the following integers using number lines. यहाँ पर हमें number line का यूज़ करते हुए कुछ integers दिए हुए हैं, उनका सम करना है। सम का मतलब उनको ऐड करना है, उनको जोड़ देना है integers को। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन ए को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन ये है minus seven one plus minus two, इन दोनों का हमें सम करना है। number line का यूज़ करते हुए यहाँ पर हमें आंसर लाना है। यहाँ पर माइनस सेवन है, हम माइनस सेवन पर पहुँच जाएंगे, माइनस सेवन है यहाँ पर। देखिए अगर प्लस दिया है तो हम राइट हैंड साइड में बढ़ेंगे और माइनस दिया है तो हम लेफ्ट हैंड साइड में जाएंगे। जैसे कि minus seven plus minus seven से हमें प्लस यानी इधर को चलना चाहिए था, लेकिन अब ये माइनस आ गया तुरंत, तो इधर को नहीं जाएंगे क्योंकि प्लस कितना चलना चाहिए ये मालूम नहीं पड़ा, फिर उसके बाद तुरंत माइनस आ गया। इसका मतलब हमें इधर को जाना है, टू स्टेप चले जाएंगे यहाँ से वन और टू। इस तरह से जब हम टू स्टेप जंप किए तो हम माइनस नाइन पर आ गए, यानी इनका जो आंसर है वो माइनस नाइन है। अब हम सॉल्व करते हैं इसका question number B, plus four plus minus three. अब देखिए सबसे पहले प्लस फोर दिया हुआ है, यानी प्लस फोर प्लस जीरो से इधर वाले ये सब प्लस के ही हैं, यहाँ पर फोर है। प्लस फोर से हमें प्लस यानी कि उधर को चलना था, लेकिन फिर तुरंत माइनस आ गया। लेकिन कितने स्टेप चलें, क्योंकि कुछ दिया हुआ नहीं, प्लस के बाद कितने स्टेप चलना है, तुरंत माइनस आ गया। प्लस वाला कहेगा माइनस से भाग उधर को, तो इधर को भागना पड़ेगा। कितना स्टेप, थ्री स्टेप। यहाँ पर माइनस थ्री, इसलिए हम थ्री स्टेप लेफ्ट साइड में आ जाएंगे। काउंट करेंगे वन टू थ्री, इस तरह से हमें वन मिला, यानी कि इसका आंसर आ गया वन। इसके बाद क्वेश्चन सी है eight plus minus two, eight यहाँ पर है, ठीक है। वैसे तो हमें उधर को चलना था, प्लस आ गया, लेकिन कितने स्टेप चलना ये क्लियर नहीं, उसके तुरंत बाद माइनस आ गया और माइनस टू स्टेप हो गया, यानी कि इधर को हमें लेफ्ट हैंड साइड में टू स्टेप वापस आना पड़ेगा। आते हैं वन टू, हम पहुँचे सिक्स पर, सिक्स पर पहुँचे तो इनका आंसर हो गया सिक्स। इसके बाद हम सॉल्व करते हैं डी नंबर। डी में है माइनस सेवन प्लस थ्री, तो माइनस सेवन कहाँ पर है, ये है, है, ठीक है। यहाँ से हमें प्लस थ्री यानी ये प्लस का है, थ्री स्टेप आगे बढ़ना है, वन टू थ्री, यहाँ हम आ गए माइनस फोर पर, यानी कि आंसर हो गया माइनस फोर। यहाँ देखेंगे ई वाला माइनस टू, फिर plus minus three plus five, इसमें थ्री integers हैं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये भी आराम से सॉल्व कर सकते हैं। माइनस टू पे पहुँच जाएंगे, माइनस टू ये है। इसके बाद प्लस आया, हमें आगे को चलना था, राइट हैंड साइड में चलना था, लेकिन कितने स्टेप चलना था, चल नहीं पाया, तब तक माइनस आ गया, ठीक है। माइनस कहेगा वापस चले जाओ, तीन स्टेप आगे वापस आ जाएंगे, थ्री स्टेप, वन टू और थ्री।
हम माइनस फाइव पर आ गए। माइनस फाइव आने के बाद फिर प्लस फाइव है, प्लस फाइव यानी फाइव स्टेप हमें राइट हैंड साइड में जाना, आगे बढ़ना है। तो हम फाइव स्टेप यहाँ से बढ़ेंगे, वन टू थ्री फोर और फाइव। इस तरह से हमें मिला जीरो, यानी कि इसका आंसर जो आया वो हो गया जीरो। इसको ऐसे करना है, पहले थ्री स्टेप वापस आए, फिर फाइव स्टेप आगे बढ़े, जीरो मिल गया। क्वेश्चन वन का लास्ट है F minus two plus minus three फिर प्लस माइनस फोर। इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम माइनस टू पर पहुँचेंगे, माइनस टू यहाँ आ गए। अगला हम माइनस थ्री, माइनस थ्री आया, प्लस तो प्लस चलने के लिए कोई कोई नंबर ही नहीं है, कोई स्टेप हम चल नहीं पाएंगे तब तक माइनस आ गया, यानी वापस आना पड़ेगा। कितना, थ्री स्टेप, थ्री स्टेप वापस आएंगे, वन टू थ्री, हम आ गए माइनस फाइव पर। इसके बाद प्लस इधर को चलना चाहिए, लेकिन कोई स्टेप चलने के लिए नहीं है, फिर माइनस आ गया, माइनस फोर आ गया, तो माइनस फोर यानी फोर स्टेप हम फिर से वापस जाएंगे, यहाँ से भी, यहाँ से फोर स्टेप और जाएंगे, वन टू थ्री फोर, हम पहुँचते हैं माइनस नाइन पर, यानी कि इसका आंसर आ गया minus nine. Question number two, fill in the blanks. यहाँ पर हमें ये फिल करना है, ब्लैंक स्पेस दिया हुआ है वो फिल करना है। जैसे ए है minus twelve plus minus five, minus twelve और माइनस फाइव को जब ऐड करेंगे तो माइनस का सेवनटीन आंसर आ जाएगा, यहाँ लिख देंगे। बी वाला है plus eight plus minus nine, यहाँ पर एट प्लस का है और नाइन माइनस का है, तो एट में से नाइन सेपरेट कर देंगे, माइनस का वन आंसर आ जाएगा, यहाँ माइनस वन फिल कर लेंगे। सी वाले में है प्लस फिफ्टी प्लस जीरो, अब देखिए किसी में जीरो ऐड करते हैं तो वही नंबर आ जाता है, यहाँ केवल फिफ्टी फिल कर देंगे। डी वाले में है फाइव प्लस माइनस फाइव, अब फाइव में से फाइव को सेपरेट करेंगे तो आंसर जीरो आ जाएगा, तो यहाँ जीरो फिल कर लेना है। ई है five plus minus two plus minus three, देखिए फाइव में से टू सेपरेट करेंगे थ्री बचेगा, फिर थ्री में से थ्री और सेपरेट कर दीजिए क्योंकि ये दोनों माइनस के हैं, तो पहले फाइव में से टू सेपरेट करना है, फिर फाइव में से थ्री सेपरेट करना है। अब टू एक बार फाइव में से टू सेपरेट किया तो थ्री बचा, फिर थ्री में से थ्री सेपरेट किया तो जीरो आ गया, तो जीरो फिल कर लेंगे इसमें। नेक्स्ट है F minus three plus minus two और प्लस फाइव, यहाँ पे देखिए माइनस थ्री और माइनस टू हो जाता है माइनस फाइव, और माइनस फाइव प्लस फाइव क्या बन जाता है जीरो, क्योंकि अलग अलग साइन के हैं वो। नेक्स्ट है write the name of properties if A B C are integers. A B C integers हैं तो प्रॉपर्टी का नेम राइट करना लिखना है हमें। सबसे पहले ए है, A plus zero is equal to zero plus A is equal to A, यानी किसी इंटीजर में जीरो ऐड किया गया है, फिर जीरो में एक इंटीजर ऐड किया गया तो हमें वही इंटीजर मिल जाता है। तो इस वाली प्रॉपर्टी को एडिटिव आइडेंटिटी कहते हैं। तो यहाँ पर हम फिल कर लेंगे एडिटिव आइडेंटिटी। इसके बाद बी है A plus B plus C, फिर है A plus B plus C, इनका क्रम चेंज किया गया है। तीन Integers हैं इसमें, थ्री इंटर थ्री Integers में केवल उनका ब्रैकेट इधर उधर कर दिया जाता है, तो उसको बोलते हैं associative law of addition. Associative law of addition यहाँ पर फिल कर लेना है बी वाले में। नेक्स्ट है सी, ए प्लस बी और फिर बी प्लस ए, यहाँ दो Integers हैं, उनका उनका प्लेस चेंज किया गया है, यानी क्रम चेंज किया गया है, तो इस वाले को बोलते हैं commutative law of addition. Next है D, A plus B an integer, तो मतलब दो इंटीजर को ऐड करते हैं तो एक इंटीजर आ जाता है, इसको बोलते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर इस वाले में डी वाले में क्लोजर प्रॉपर्टी राइट कर लेंगे। नेक्स्ट वन है E, B plus minus B, देखिए उसी इंटीजर में से उसी इंटीजर को सब्ट्रैक्ट करना या फिर माइनस वाला है तो उसको ऐड करना, यानी कि जीरो मिल जाता है। जब दोनों इंटीजर को ऐड करके जीरो मिल जाता है तो इस वाली प्रॉपर्टी को additive inverse कहते हैं। यहाँ पर additive inverse फिल कर लेंगे। थ्री का लास्ट है F, A plus minus A, ये भी additive inverse है, सेम है ना। दो इंटीजर को जब ऐड करके जीरो मिलता है तो ऐसा होता है additive inverse में। नेक्स्ट फोर नंबर है find the additive inverse each of the following, इनका additive inverse फाइंड कीजिए। तो देखिए सबसे पहले है माइनस सिक्सटी फाइव, तो additive inverse में केवल साइन चेंज कर देंगे, माइनस सिक्सटी फाइव का additive inverse हो जाएगा प्लस का sixty five, minus five hundred का प्लस का फाइव हंड्रेड, सी वाले में वन थाउजेंड का, वन थाउजेंड का additive inverse हो जाएगा माइनस वन थाउजेंड, तो इसका आंसर माइनस वन थाउजेंड आ जाएगा। डी वाले में माइनस सेवन हंड्रेड है तो इसको इसका additive inverse प्लस का सेवन हंड्रेड ऐड कर देंगे। नेक्स्ट है ई टू थाउजेंड एटी, ये प्लस का है तो इसका additive inverse माइनस का टू थाउजेंड एटी आ जाएगा। फाइव में है write the successor of each of the following, ये जो दिए हुए हैं इनके सक्सेसर ऐड करने होते होंगे, तो सक्सेसर वन ज़्यादा होता है, एक ज़्यादा करके उसका सक्सेसर ऐड कर देंगे। सबसे पहले है ए वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, तो वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में जब हम वन ऐड करेंगे टू हंड्रेड आ जाएगा, इसका आंसर होगा टू हंड्रेड। फिर बी है minus two hundred eighty eight, minus two hundred eighty eight से एक ज़्यादा ऐड करेंगे यानी minus two hundred eighty seven, क्योंकि माइनस टू हंड्रेड एटी एट में जब हम वन ऐड करेंगे तो minus two hundred eighty seven answer आ जाएगा इसका। सी वाले में है सेवन हंड्रेड, तो सेवन हंड्रेड का सक्सेसर होगा सेवन हंड्रेड वन, और डी का है माइनस एटी वन, तो माइनस एटी वन से एक ज़्यादा क्या होता है एटी, माइनस का एटी, ठीक है, माइनस का एटी माइनस एटी वन से ज़्यादा है एक, क्योंकि माइनस एटी वन में जब हम वन ऐड करेंगे तो माइनस एटी आएगा। नेक्स्ट है E minus six hundred, minus six hundred में वन ऐड करेंगे तो माइनस का फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन आ जाएगा, यानी इसका सक्सेसर होगा minus five hundred ninety nine. Next है six, write the predecessor of each of the following. Six है write the predecessor of each of the following, इनके हमें Predecessor राइट करने हैं। सबसे पहले ए है, तो Predecessor वन कम करके मिल जाता है, हमें वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो जब हम माइनस वन थाउजेंड में से माइनस वन वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन थाउजेंड वन आ जाएगा, यानी कि एक नंबर पहले का राइट करना है, ठीक है। तो माइनस वन थाउजेंड से पहले आएगा minus one thousand one. Next है B one hundred seventy nine, तो वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन से पहले क्या आता है वन हंड्रेड सेवेंटी एट, इसका Predecessor हो जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटी एट। नेक्स्ट है सी माइनस फाइव हंड्रेड वन, तो माइनस फाइव हंड्रेड वन का जो Predecessor होगा वो माइनस फाइव हंड्रेड टू होगा। नेक्स्ट है सेवन हंड्रेड एटी सिक्स, तो इससे एक कम, इससे एक कम क्या होगा सेवन हंड्रेड एटी फाइव, तो इसका Predecessor होगा सेवन हंड्रेड एटी फाइव। नेक्स्ट है ई माइनस फोर हंड्रेड एट, तो माइनस फोर हंड्रेड एट का Predecessor होगा minus four hundred nine. Question number seven of the exercise, find the sum of the followings. यहाँ पर कुछ Integers दिए हुए हैं, उनका हमें सम करना है, उनको ऐड करना है। तो देखिए सबसे पहले स्टेप में एंड की जगह पे प्लस का साइन लगाना है, क्योंकि क्वेश्चन सम का है, सम मतलब प्लस का साइन लगाना है। उसके तीन स्टेप में क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा, केवल थ्री स्टेप में। ध्यान से, पहले स्टेप में एंड की जगह पे प्लस का साइन लगा देना है। तो पहले हम ऐसा ही लिख लेंगे इसको minus seven thousand two hundred fifty nine, and की जगह पे प्लस लगाएंगे और बाकी ये राइट कर लेंगे ब्रैकेट में, क्योंकि प्लस माइनस दो साइन इकट्ठे आ रहे हैं, प्लस माइनस दो साइन एक साथ आ रहे हैं, इसलिए हम एक को इसको ब्रैकेट में राइट कर लेंगे three hundred twenty five, minus three hundred twenty five ये हो गया। अगला स्टेप होगा स्टेप नंबर टू, ये जो ब्रैकेट है इसको रिमूव कर देना है। इस वाले को ऐसे ही राइट कर लेंगे seven thousand two hundred fifty nine, plus minus हो जाता है माइनस थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब इसको सम, अब यहाँ पे हमें ये देखना है कि ये सब्ट्रैक्ट करना है या ऐड करने हैं। बात जो है ध्यान रखने की वो ये है कि अगर दोनों साइन एक जैसे हैं, माइनस के हों चाहे प्लस के हों, हम ऐड कर देंगे। दोनों साइन अलग अलग हैं तो हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ध्यान रखें, क्या ध्यान रखना है, दोनों साइन एक जैसे तो ऐड, दोनों साइन अलग अलग तो सब्ट्रैक्ट, और जिस साइन के ज़्यादा होते हैं उस साइन के बच जाते हैं। तो यहाँ पर दोनों साइन एक जैसे हैं, इनको हम ऐड कर देंगे तो ये माइनस के ही आएंगे, ये नहीं है ऐड करने पे प्लस के आ जाएंगे, प्लस के नहीं आएंगे, वो मल्टीप्लाई में आते हैं, माइनस माइनस प्लस का होता है मल्टीप्लाई में, जैसे यहाँ पर हुआ था, यहाँ इनकी मल्टीप्लाई हो रही है इस वजह से, क्योंकि प्लस और माइनस के बीच में ब्रैकेट लगा हुआ है, यानी कोई और दूसरा साइन नहीं है, इसलिए इनकी मल्टीप्लाई हो गई। तो अब हम इनको यहाँ ऐड कर लेंगे, नाइन और फाइव हो जाते हैं फोर्टीन, कैरी हो जाता है वन, वन और फाइव सिक्स हो गया, सिक्स टू एट हो जाता है, टू और थ्री हो जाता है फाइव, और ये सेवन, तो minus seven thousand five hundred eighty four ये आपका आंसर हुआ। ऐसे ही इसको करना है, पहले स्टेप में एंड हटा के प्लस का साइन लगा देंगे, राइट करेंगे minus five thousand plus one. अब अगला स्टेप में हमें ये देखना है कि ये घटाना है, सब्ट्रैक्ट करना है या ऐड करना है। तो अभी हमने बात की थी कि अगर दोनों साइन अलग अलग हैं तो सब्ट्रैक्ट करना है, दोनों एक जैसे हैं तो ऐड करना है तो यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, एक जैसे नहीं है, अलग अलग है, डिफरेंट हैं। तो हमें क्या करना है, यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देना है और जिस साइन के ज़्यादा होंगे वो साइन यहाँ लगा देंगे। तो इसके ज़्यादा हैं इसलिए ये माइनस के आएंगे और सब्ट्रैक्ट कर देंगे। फाइव थाउजेंड में से वन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो four thousand nine hundred ninety nine आ जाएगा फाइनली आंसर। नेक्स्ट है, फर्स्ट स्टेप में करेंगे, एंड की जगह पे प्लस का साइन लगाना है, minus one thousand two hundred fifty two, and की जगह पे प्लस का साइन लगा लेंगे, फिर माइनस ब्रैकेट लगा के लगाएंगे one thousand three hundred forty eight. Next step में ये ब्रैकेट रिमूव कर देंगे, यहाँ पर केवल वन साइन रखना है, हमें टू नहीं रखने हैं। यहाँ पे ऐसा ही राइट कर लेंगे, minus one thousand two hundred fifty two, plus minus minus आ जाता है, फिर one thousand three hundred forty eight. अब देखिए हमें इनको सब्ट्रैक्ट करना है या ऐड करना है, ये सोचने की बात है। तो अभी हमने बोला था दोनों साइन एक जैसे हैं तो ऐड करेंगे, तो यहाँ पर दोनों एक जैसे हैं इसलिए इनको ऐड करेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन किया था तो यहाँ माइनस के आएंगे, टू और एट टेन हो जाता है, फाइव और फोर नाइन और वन टेन हो जाता है, कैरी वन, टू और थ्री फाइव हो जाता है, फाइव में वन कैरी का था तो सिक्स हो गया, वन वन टू, आंसर आया two thousand six hundred minus two thousand six hundred. Minus नहीं लगाया तो गलत होगा, ये गलत माना जाएगा, रॉन्ग आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करते हैं डी, फर्स्ट स्टेप में प्लस का साइन लगाना है, इसको ऐसे ही राइट कर लेंगे two thousand five hundred sixty seven and की जगह पर प्लस और ये ब्रैकेट में minus two thousand five hundred sixty seven. Next step में ब्रैकेट रिमूव करके सिंगल साइन रखना है हमें यहाँ पे, two thousand five hundred sixty seven plus minus minus two thousand five hundred sixty seven. ये प्लस का है, ये माइनस का है, अलग अलग साइन को होगा, सेपरेट कर देंगे और दोनों एक ही बराबर है। इसमें से इसको सेपरेट किया जीरो आ जाएगा, आंसर आ गया जीरो। सेवन का ई है six hundred fifty five and minus three hundred twenty. First step शुरू करते हैं, पहले इसको ऐसा ही राइट कर लेंगे सिक्स हंड्रेड फिफ्टी फाइव एंड की जगह पे प्लस का साइन, फिर ये राइट कर लेंगे minus three hundred twenty. Next step में ये यहाँ पर सिंगल साइन रखना है, बाकी इनको ऐसा ही राइट कर लीजिए six hundred fifty five plus minus minus हो जाता है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। एक प्लस का है एक माइनस का है, जब साइन अलग अलग हैं हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, प्लस का ज़्यादा है तो प्लस का बचेगा। फाइव में से जीरो निकाल देंगे, फाइव में से जीरो सब्ट्रैक्ट किया फाइव आ गया, फाइव में से टू सब्ट्रैक्ट किया थ्री आ गया, और सिक्स में से थ्री सब्ट्रैक्ट किया थ्री आ गया। प्लस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, अगर कोई सिंगल नंबर है, सिंगल इंटीजर है तो प्लस में नहीं लगा, प्लस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई साइन नहीं तो प्लस का ही ऑलरेडी माना जाता है। तो ये हो गया थ्री हंड्रेड थर्टी फाइव आपका आंसर। ये देखिए माइनस फर्स्ट स्टेप करेंगे इसका minus seven hundred seventy two and and की जगह पे प्लस का साइन और एट हंड्रेड फिफ्टी, एक माइनस का है एक प्लस का है, यहाँ भी हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। और किस कौन से साइन का बचेगा, देखिए ये माइनस का सेवन हंड्रेड सेवेंटी टू है, ये एट हंड्रेड फिफ्टी, ये बड़ा है, ज़्यादा है डिजिट में, ये नंबर ज़्यादा है, तो यहाँ पर हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे और प्लस का बचेगा, इसी में से करना पड़ेगा। यहाँ यहाँ बोरो किया, यहाँ टेन हो गया, टेन में से टू सेपरेट किया एट, यहाँ फोर रह गया, फोर्टीन कर लेंगे, फोर्टीन में से सेवन सेपरेट किया तो सेवन, यहाँ सेवन रहेगा, सेवन में से सेवन सेपरेट किया कुछ ही नहीं, प्लस का सेवेंटी एट, प्लस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
क्वेश्चन नंबर एट, ट्रू और फॉल्स, इसमें हमें ट्रू और फॉल्स राइट करने हैं। तो सबसे पहले ए है, देखिए ये जो, ये डंडे जो लगे हुए हैं डंडों में बंद है, इसका मतलब इसमें एब्सोल्यूट value निकालनी है हमें, तो एब्सोल्यूट value निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पे माइनस टू है और माइनस सिक्स है, तो माइनस टू और माइनस सिक्स को जब हमने ऐड किया तो आ जाता है माइनस एट। अब माइनस एट अगर अंदर है, एब्सोल्यूट value के अंदर है माइनस एट, इसको जब हम बाहर निकालेंगे तो ये केवल एट आ जाएगा, यानी कि इधर का जो है वो एट है। इसी तरह से इधर देखिए ये एब्सोल्यूट value में है माइनस टू, तो इसका एब्सोल्यूट value टू होगी, फिर प्लस लगा हुआ है, फिर माइनस सिक्स की एब्सोल्यूट value सिक्स हो जाएगी, तो इधर टू और सिक्स हो जाता है एट, इधर भी एट आ जाता है, तो यानी कि दोनों तरफ एट आ रहा है, दोनों तरफ आंसर इक्वल है। जब दोनों तरफ आंसर इक्वल है तो इसलिए हम इसको ट्रू राइट कर देंगे, इसमें टी राइट कर देंगे। यहाँ पे minus five minus two, five minus two three आ जाता है, ठीक है, एब्सोल्यूट value भी इसकी थ्री आ गई। यहाँ पे जब फाइव की एब्सोल्यूट value निकालेंगे तो फाइव ही आएगी, टू की निकालेंगे टू आएगी, फाइव में से टू सेपरेट करेंगे इधर भी थ्री आ जाएगा, तो इधर भी जब थ्री आ गया, दोनों तरफ थ्री थ्री आ गया, इसका मतलब इसमें हम ट्रू राइट कर लेंगे, टी राइट कर लेंगे। नेक्स्ट है seven minus nine, seven minus nine minus two आया तो माइनस टू की एब्सोल्यूट value टू आ जाएगी, यानी इधर का आंसर टू आया। और इधर है सेवन प्लस नाइन, इसकी सेवन की एब्सोल्यूट value सेवन होगी, सेवन में नाइन ऐड करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटीन, इधर सिक्सटीन आ रहा है जो कि इक्वल नहीं है। जब ये इक्वल नहीं है इसका मतलब यहाँ पे हमें फॉल्स राइट करना है, ये फॉल्स स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है D, eighteen plus twenty one, eighteen plus twenty one हो जाते हैं थर्टी नाइन, इसकी एब्सोल्यूट value भी थर्टी नाइन आ गई। और फिर है eight plus two, absolute value भी इसकी भी एट होगी, इसकी भी एट होगी, एट एट में टू ऐड कर देंगे तो इधर टेन आ जाएगा और इधर आया थर्टी नाइन, थर्टी नाइन टेन के इक्वल नहीं है, जब ये इक्वल नहीं है इसलिए इसमें हम फॉल्स ऐड कर देंगे, यानी कि डी वाला भी फॉल्स है। तो dear this was the last question of the exercise. Thank you for watching, bye bye.